कपड़ों पर अगर इंक का दाग लग गया हो या मार्कर का भी दाग लगा हो, बच्चों के स्कूल ड्रेस पे अक्सर इंक का दाग लग जाता है तो उसको निकालना बहुत ईजी है। डाल दीजिए उस पर कच्चा दूध। जो भी दूध घर में आता हो, वो दो तीन चम्मच, चार चम्मच डाल दीजिए, दाग के अकॉर्डिंग डाल देना है। अच्छे से दाग को भिगा देना है पाँच मिनट के लिए। पाँच छः मिनट के बाद ले लीजिए कॉलगेट टूथपेस्ट। ये बहुत ही बढ़िया होता है दाग को निकालने के लिए। तो जहाँ जहाँ भी स्टेन लगा हुआ हो, दाग लगा हो, उसके ऊपर में इसको लगा देना है। अब इसके ऊपर एक और ज़रूरी चीज़ वो डालनी है नींबू का रस। नींबू का रस और कॉलगेट टूथपेस्ट मिलकर के दाग को अच्छे से निकाल देते हैं। अगर नींबू का रस नहीं हो तो आप सिरका का भी यूज़ कर सकते हैं, वाइट विनेगर। कुछ लोग हाइड्रोजन पेरोक्साइड का भी यूज़ करते हैं, वो भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। तो तीनों ऑप्शन है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, विनेगर या नींबू का रस। लेकिन ध्यान रखें फ्रेंड्स, इन तीनों में से एक ही चीज़ डालनी है। तो यहाँ मैंने नींबू का रस डाला है। डाल करके ब्रश से इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करके मतलब अच्छे से फैला देना है। पाँच मिनट इसको ऐसे ही रहने देना है। यहाँ पर कुछ नींबू के बीज है, उसको हटा दे रही हूँ। नींबू का रस निचोड़ते समय कुछ बीज भी गिर गए थे तो उसको हटा देना है। अच्छे से मिक्स कर दिया है। पाँच मिनट इसको ऐसे ही रहने देना है। पाँच मिनट के बाद एक सॉफ्ट सा ब्रश ले लेना है, हल्के हाथों से रब करना है ताकि कपड़ा खराब ना हो। यहाँ देख रहे होंगे फ्रेंड्स कि दाग पहले से हल्का हो गया है। अब थोड़ा सा इस पर पानी डाल देना है। पानी डालने से थोड़ा सा गीला हो जाएगा ये। फिर से यही काम करना है। मीन्स थोड़ी देर थोड़ा सा इसको और भी रब कर देना है। ब्रश से भी कर सकते हैं या हाथ से भी कर सकते हैं। अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पेस्ट और नींबू का रस और भी डाल दीजिएगा। तो हल्के हाथों से बस दो चार मिनट रब करना है। बहुत ही जल्दी ये दाग निकल जाते हैं। खुद ही देख लीजिए कितना बढ़िया दाग निकल गया है। अब इसके ऊपर भी साफ पानी डाल देना है और धो लेना अच्छे से। इसके नीचे जानबूझ करके मैंने थाली लगाया है ताकि आपको दिखा सकूँ कि कितनी गंदगी कलेक्ट हुई है। ये बहुत यूज़फुल मेथड है। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, कितना इंक निकला है। जो भी इंक हमने धोया था, कॉलगेट वगैरह लगाया था, सब थाली में कलेक्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर यूज़ कीजिए अगर गलती से कपड़े में दाग लग जाए तो। यहाँ पर देख ही रहे होंगे फ्रेंड्स कि एकदम अच्छे से साफ़ हो गया, सारा दाग निकल गया है। तो एक बार पूरे कपड़े को भी साफ़ कर लेते हैं। तो जो भी सर्फ डिटर्जेंट या लिक्विड सोप जो घर में यूज़ करते होंगे, पानी में डाल दीजिए, कपड़े को थोड़ी देर भिंगा देना है। इसके बाद साफ पानी से धो करके धूप में सुखा लेना है। और हाँ, वाइट कपड़े को ही धूप में सुखाना है, जो कलरफुल कपड़े हो उनको छाया में ही सुखाइएगा ताकि कलर ना उड़े। तो दोस्तों ये ट्रिक कैसी लगी कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अब परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर गलती से इंक का दाग लग जाए या बच्चे स्कूल ड्रेस में लगा करके स्कूल से आ जाए तो फटाफट साफ हो जाएगा।